नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं Time and Work. जो Rakesh Yadav सर के जो Class Notes आए हुए हैं नए वाले, उनसे रिलेटेड हम सारे क्वेश्चन Time and Work के यहाँ पर करने वाले हैं। ये अभी फ़िलहाल पार्ट वन होने वाले हैं क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं इस अर्थमेटिक के Time and Work के अंदर। तो ऐसा नहीं है कि एक ही वीडियो के अंदर सारे के सारे क्वेश्चन करवा दिए जाएँ, धीरे धीरे आपके सामने वो वीडियोज़ आती रहेंगी और उसकी पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी। टेलीग्राम का एक लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड जो है वो कर सकते हैं। यहाँ पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्वेश्चन वन से लेके ट्वेल्व तक जो Class Notes में दिए गए हैं, उसी तरीके से करवाए जाएंगे। दोनों ही लैंग्वेज में होंगे, इंग्लिश और हिंदी, यहाँ पर लिखा भी है। दोनों ही मीडियम के अंदर हम इनको करवाएंगे, एक इंग्लिश के अंदर एक हिंदी के अंदर। अब यहाँ पर जहाँ पर आपको लगे कि इस क्वेश्चन की हिंदी नहीं दी गई है तो वो मैं आपको मौखिक बोलकर आपको बता दूंगा कि वो क्वेश्चन कह क्या रहा है। बाकी मैंने कोशिश की है कि आप लोगों को ज़्यादातर क्वेश्चंस की हिंदी वहाँ पर आपको मिले। अब देखिए, अकेला हूँ, सारी चीज़ें मैं नहीं कर पाता हूँ, तो जितना मेरे पास मटेरियल होता है उतना ही मैं यहाँ पर प्रोवाइड करवा पा रहा हूँ। मेरे पास इंग्लिश होता है तो इंग्लिश में डेफिनेटली करवाता ही करवाता हूँ। अगर साथ में मेरे पास हिंदी में भी मिल जाता है कहीं पर मटेरियल तो मैं हिंदी का भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। खैर स्टार्ट करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है आपके सामने, इंग्लिश में यहाँ पर है, लेकिन हिंदी में मेरे पास अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैं आप लोगों को बता दूंगा ये क्वेश्चन कह क्या रहा है हिंदी के अंदर। तो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। बोला गया है कि A and B can complete a work in thirty days and twenty days respectively. इस लाइन का मतलब हुआ कि ए और बी जो है किसी काम को तीस दिन और बीस दिन में करते हैं क्रमशः। यानी ए जो है उस काम को करने में तीस दिन लेता है और बी जो है उसी काम को करने में बीस दिन लेता है। अब ये कह रहा है कि in how many days they together complete the work, कि भाई अगर वो दोनों काम एक साथ करने लग जाएं तो उस काम को वो कितने दिन में करेंगे। फॉर एग्जाम्पल भाई एक इस ए को चेयर बनानी थी, चेयर बनानी थी तो उसने उस चेयर को बनाने में तीस दिन लगा दिए। बी को वही चेयर बनानी थी तो उसने उस काम को करने में बीस दिन लगा दिए। अब कहा कि यार दोनों को एक साथ लगा दो और चेयर जो है मुझे जल्दी बना के दे दो, तो बताओ कितने दिन में वो चेयर बना के दोगे। एक तो ये हो गया इस क्वेश्चन को समझने का तरीका। अब यहाँ पर आते हैं इसको करने का। देखिए आपने अगर बुक्स में देखा होगा, जैसे कि CAT होगी उस बुक में देखते हैं, आप नॉर्मल बुक में देखते हैं, Class Notes की बात नहीं कर रहा हूँ, Class Notes में जैसे करवाया गया वो भी करवाऊंगा, लेकिन ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं बुक्स में देखते हैं तो वो ऐसे लिखा होता है कि तीस दिन में करता है कोई काम, फिर यहाँ पर एक दिन में कितना करेगा, तो ऐसे वन बाय थर्टी, एक बटे तीस जो है वो लिख देता है, फिर वहाँ पर लास्ट में जाके एलसीएम निकाल रहा होता है। तो ये हमें नहीं करना है ना। अब यहाँ क्या करना है, एक मिनट इसको रफ कर देते हैं। जो करने का सबसे आसान तरीका होता है उसको हम करते हैं। तो यहाँ लिखिए, देखिए यहाँ है ए, यहाँ है बी, ठीक है, यहाँ हो गया ए, यहाँ हो गया बी। अब ये आप नाम दे दीजिए भैया, ये हैं आपके वर्कर, ये हो गया आपके वर्कर्स। अब यहाँ आप दीजिए ये कितने दिन लगाते हैं, डेज, फिर यहाँ दे दीजिए क्या काम किया इन्होंने, फिर यहाँ आ जाती है एफिशिएंसी। आपने अगर स्टार्टिंग में एक जो थंबनेल देखा है तो इसमें आपको देखा होगा एफिशिएंसी मल्टीप्लाई करवाओगे आप टाइम से तो आपको निकल के मिलेगा वर्क। एफिशिएंसी यानी कि आपकी एफिशिएंसी है एक कुर्सी बनाने की, एक कुर्सी बनाने की आपने एक दिन के अंदर आप एक कुर्सी बना सकते हो, तो आपकी एक एफिशिएंसी होगी एक दिन की। तो आपने 10 दिन में कितनी कुर्सी बनाई, तो यहाँ आपने 10 से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके सामने वर्क जो निकल के आया वो 10 निकल कर आया। तो अगर आप एफिशिएंसी को टाइम से मल्टीप्लाई करवा देते हो तो आपको मिलता है वर्क। तो इसी तरीके से मैंने आपके सामने सारी चीज़ें लिखी हैं। यहाँ पर हो गया ए, ये बी, ये वर्कर हो गए, ये कितना टाइम लेते हैं, इनका वर्क क्या है, इनकी एफिशिएंसी क्या है, ये सब चीज़ें हम जो है निकालने वाले हैं। ओके, तो अब देखिए, अब एक ही बात करता हूँ, ए कितने दिन लेता है, तो यहाँ लिखा है ना ए 30 दिन लेता है, ए जो है वो 30 दिन लेता है। बी कितने दिन लेता है, यहाँ लिखा है बी जो है वो 20 दिन लेता है, 20 दिन लेता है। अब वर्क निकालना है अपने को। अब अगर वर्क निकालना है तो एक काम करिए, अब वर्क निकालना है तो आप इन दोनों नंबर की, कौन से नंबर की, 30 और 20, इन दोनों नंबर का क्या आप क्या ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी कि इन दोनों नंबर का आप अगर कोई एलसीएम ले लेंगे, इस एलसीएम एचसीएफ को भी मैं बहुत कराऊं, बहुत अच्छे से करवाऊंगा, इनका मतलब क्या होता है, कैसे निकाला जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जो एलसीएम एचसीएफ में बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो अभी आप यहाँ क्या कर लीजिए, एक ऐसा नंबर ले लीजिए जो सबसे छोटा हो और जो दोनों की टेबल में आता हो, तभी तो लिखा जाता है ना लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटा हो जो दोनों की टेबल में आता हो। तो इन दोनों की टेबल में आने वाला सबसे छोटा नंबर जो है वो है 60, लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसको बोलते हैं, एलसीएम आपने ले लिया। मान लीजिए अब इससे क्या हुआ कि वर्क जो था, ये ऊपर लिख देता हूँ, ये एलसीएम ही होता है, तो ये वर्क जो था मतलब 60 कुर्सी बनानी थी, ऐसे समझिए 60 कुर्सी बनानी थी, तो ए को इस 60 कुर्सी बनाने में 30 दिन लग गए, ए को ये 60 कुर्सी बनाने में 30 दिन लग गए। अभी मैंने आप लोगों के सामने एक फॉर्मूला क्या लिखा था, एफिशिएंसी, एफिशिएंसी इनटू में टाइम इनटू में टाइम इज इक्वल टू आपको क्या मिल रहा था, वर्क मिल रहा था। एफिशिएंसी को अगर आप टाइम से मल्टीप्लाई करवा रहे थे तो आपको क्या मिल रहा था, वर्क मिल रहा था। अब अगर आपके सामने डेज हैं यानी कि टाइम है और वर्क है, तो आप एफिशिएंसी निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते हो। कैसे भाई, आप एफिशिएंसी को यहीं रख लीजिए, आप एफिशिएंसी को यहाँ रख लीजिए, टाइम को यहाँ इसके नीचे ले आइए, तो वर्क डिवाइड बाय में टाइम अगर आप कर देंगे तो आपको एफिशिएंसी मिल जाएगी। सेम यही करना है, आपको एफिशिएंसी ही तो निकालनी है, एफिशिएंसी ही तो निकालनी है। तो आप क्या कर लीजिए भाई, इस वर्क को डिवाइड कर दिए इस टाइम से, इस वर्क को आप डिवाइड करेंगे इस टाइम से तो 30 मतलब 60 को डिवाइड कर देंगे 30 से, तो यहाँ आ जाएगा आपके सामने 2। सेम काम यहीं करेंगे, इस 60 को 20 से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा 3।
तो आपके सामने एफिशिएंसी निकल कर आ गई दो इसकी, ए की और बी की कितनी आई, तीन एफिशिएंसी। यानी कि ए जो है अगर दो कुर्सी बना रहा है, ए जो है वो दो कुर्सी बना रहा है डेली की, वो तीस दिन तक काम करेगा तो साठ कुर्सी वो बना लेगा या साठ काम वो कर देगा। सेम यही अगर बी जो है वो तीन काम कर रहा है दिन का, तो वो बीस दिन तक अगर काम करेगा तो टोटल काम वो साठ कर देगा। तो ये हो गया आपके सामने। अब उसने यहाँ पर जो लाइन बोली है, अगर in how many days they work together complete the work, अगर उन दोनों को मिला दिया जाए यानी कि उनकी एफिशिएंसी मिल जाएगी। भैया ए प्लस बी दोनों मिलके काम करेंगे तो यानी कि इनकी एफिशिएंसी भी टू प्लस थ्री ये भी आएगी। टू प्लस थ्री कितना, फाइव, ये पांच काम जो है वो रोज होगा। काम कितना है, साठ है। अब काम कितना है, साठ है। अब टाइम निकल कर आ जाएगा आपके सामने। भाई देखिए एफिशिएंसी है, वर्क है, अब टाइम तो चाहिए आप लोगों को, तो एफिशिएंसी है गुना में time is equal to work होता है, यही होता है। आपके सामने टाइम निकालना है, आपको टाइम निकालना है तो इस एफिशिएंसी को भाई साहब नीचे लेके चले जाइए, टाइम यहाँ रख दीजिए, time is equal to work divide by में एफिशिएंसी, ये लीजिए। अब एफिशिएंसी कितनी है आपके सामने, पाँच है, टाइम वर्क कितना है, साठ है, तो सिक्सटी डिवाइड बाय फाइव, तो पाँच इसको डिवाइड करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ट्वेल्व। यानी कि ए और बी अगर कोई काम करेंगे तो उस काम को करने में वो बारह दिन लगाएंगे। उम्मीद करता हूं कि ये जो क्वेश्चन है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा अच्छे से, और यही इसी तरीके से आप लोगों को क्लास नोट्स में करवाया गया है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन इससे थोड़ा सा अलग हो जाता है। अब अलग कैसे हो जाता है, क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। ए जो है, A can do a work in twenty days while B can destroy. देखिए ये अलग यहाँ पर इन्होंने टर्म डाल दी, डिस्ट्रॉय, यानी डिस्ट्रॉय का मतलब खत्म करना। Same work in thirty days. इस लाइन का यानी यहाँ से लेके इस लाइन का मतलब हुआ कि अगर ए जो है वो किसी काम को करने में बीस दिन लगाता है, मान लीजिए वो किसी कुर्सी को बना रहा है या एक दीवार को बना रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो वो बीस दिन लगा देता है। वहीं बी उस दीवार को या उस कुर्सी को तोड़ने में तीस दिन लगा देता है। तो बताइए अगर उन दोनों को एक साथ काम करने में लगा दिया जाए तो काम कितने दिन में कंप्लीट होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए हमारा काम जो होना चाहिए ना फर्स्ट ऑफ ऑल, तो वो एफिशिएंसी निकालना, वर्क निकालना, डेज जो हमारे सामने दिए गए हैं वो सब चीज़ें हमें यहाँ रखनी है। तो ए रख लिया, बी रख लिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पर ऊपर क्या है, ये तो हमारे सामने क्या हो गए, ये हमारे सामने हो गए वर्कर्स, काम तो करने वाले यही हो गए वर्कर्स। फिर यहाँ पर हम लिख लेते हैं कितने डेज हैं, कितने डेज हैं। यहाँ हमारे सामने आएगा वर्क, यहाँ हमारे सामने आएगा वर्क, और यहाँ आएगी हमारे सामने एफिशिएंसी। अब आइए देखिए ए जो है कितने दिन लगाता है, ए जो है वो 20 दिन लगाता है। बी, बी कितने दिन लगाता है, बी जो है वो 30 दिन लगाता है। अब टोटल काम लगा लेते हैं। अब टोटल काम क्या होगा, इनका एलसीएम ही काम होगा, इनका एलसीएम ही काम होगा, तो काम हो गया आपके सामने 60। अब यहां पर देखिए ए जो है उस काम को करने में, इस 60 काम को करने में 20 दिन लगा रहा है, तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी भाई, 3 होगी। उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, 3 ही होगी ना भाई। कैसे किया एफिशिएंसी, ये आपको ध्यान रखना है, ई मल्टीप्लाई में T is equal to W, efficiency multiply में time is equal to work. भाई आपके सामने टाइम आपको दे रखा है, वर्क आपको दे रखा है, एफिशिएंसी आप ऑब्वियसली आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे निकलेगी, E is equal to W by में टी, इससे आपको पता चल जाएगा आपकी एफिशिएंसी क्या है। तो बी का, ए की डेज 20 है, वर्क 60 है, एफिशिएंसी 3 आ गई आपके सामने, क्लियर हुआ। अब सी ओ, बी क्या कर रहा है, बी के पास दिन जो है वो 30 है, वर्क आपके सामने 60 है, तो एफिशिएंसी क्या आएगी, 2। अब इसको समझिए भाई, ये जो है ए जो है वो बनाने वाला है, यानी किसी चीज को बनाता है। ये बी जो है किसी चीज को तोड़ने वाला है, यानी उस चीज को डिस्ट्रॉय करने वाला है। यानी कि इसको ऐसे समझें भाई, बी जो ए जो है वो प्लस का काम करता है और बी जो है वो माइनस का काम करता है, यानी कि कम करने का काम करता है। अब अगर इन दोनों को मिला दें, यानी इन दोनों को मिला दें, ए और बी को अगर हम मिला दें, भाई बी क्या करता है, बी तो माइनस का काम करता है ना, कहते घटाने का, यानी कि डिस्ट्रॉय करने का काम करता है। तो ए की एफिशिएंसी क्या है, 3, प्लस में बी की एफिशिएंसी क्या है, माइनस टू ही तो है, यानी माइनस टू कर रहा है वो काम को, तो यानी टोटल एफिशिएंसी आपके सामने निकल कर आएगी 1। ए की एफिशिएंसी हुई। भाई दोनों काम कर रहे हैं। मान लीजिए ए जो है वो 3 ईंट बना रहा है, ए जो है वो 3 ईंट बना रहा है एक दिन के अंदर, 3 ईंट बना रहा है एक दिन के अंदर। बी जो है उन 3 में से भाई बी क्या कर सकता है, बी के पास इतनी क्षमता है वो 2 ईंट तोड़ सकता है, खराब कर सकता है। भाई उसने 3 बनाई, इसने 2 तोड़ दी, बची क्या, एक, एक ही ईंट तो बची, यानी हर दिन की एक ही ईंट बन पा रही है, एक ही एफिशिएंसी निकल कर आई हमारे सामने। तो आपके सामने एक एफिशिएंसी निकल कर आई, काम कितना करवाना है भाई साहब, इस हिसाब से 60 काम है तो 60 दिन में हो पाएगा, हर दिन एक हो रहा है तो 60 काम 60 दिन में हो पाएगा, तो आपके सामने आंसर हो जाएगा 60। क्लियर हुआ? तो ये हो गया आपके सामने सेकंड क्वेश्चन। कोशिश करूंगा कि आप लोगों को मैं 12 क्वेश्चन <laughs> करवा पाऊँ, क्योंकि हर क्वेश्चन को अगर ऐसे डिटेल से करवाते हैं तो जो ये वीडियो है बहुत लेंथी हो जाएगी, और इतनी लेंथी वीडियो बहुत रेयर होते हैं कि देख पाते हैं लगातार वीडियो को देखना। फिर भी कोशिश रहेगी आप लोगों को करवाएं। ओके, थर्ड क्वेश्चन पे आया है। थर्ड क्वेश्चन बोला गया है ए बी सी। अब देखिए 3 पर्सन आ गए, अब आगे 3 पर्सन, पहले कितने थे, 2।
अब इजी है, वैसे ही है जैसे हमने अब तक फर्स्ट सेकंड किया है। इसमें बोला गया ए जो है वो किसी काम को करने में बारह दिन लगाता है, बी जो है उस काम को करने में पंद्रह दिन लगाता है, सी उस काम को करने में बीस दिन लगाता है। ये रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है क्रमशः, यानी कि जो सबसे पहले दिन यहाँ पर रखा गया है वो उसी को रिप्रेजेंट करेगा जिसका नाम सबसे पहले आया है, यानी ए को रिप्रेजेंट कर रहा है ये बारह इस रिस्पेक्टिवली के वजह से। अगर ये रिस्पेक्टिवली ना होता ना तो आपको पता ही नहीं चलता कौन किस हिसाब से काम कर रहा है, इस चीज को समझना है। अब यहाँ पर बोला गया in how much time they together complete the whole work. अब अगर वो सारे एक साथ काम करने लग जाएं तो ये पूरा काम कितने दिन में होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जैसा अभी हम चल रहे थे वैसा ही हम करेंगे। यहाँ ए आ गया, यहाँ बी आ गया, यहाँ सी आ गया, अब तीन आ गए, अब तीन आ गए भाई हमारे सामने। पहले कितने थे, पहले दो ही हुआ करते थे, अब हम इन तीन को निपटा लेंगे। क्लियर? तो वही हम करते हैं। ये आपके सामने वर्कर्स हो गए काम करने वाले, यहाँ पर आपके सामने डेज आ जाएंगे। भाई कितने कितने डेज दे रखे हैं इन्होंने, इतनों ने ए, ए जो है वो काम को करने में बारह दिन, बी जो है वो पंद्रह दिन, सी जो है वो बीस दिन लगा रहा है। अब यहाँ पर आपके सामने क्या रखना है भाई, यहाँ आपके सामने रखना है वर्क। वर्क एक्चुअल में होता क्या है, एलसीएम ही तो होता है, किनका, इसका, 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 इन तीनों का जो है वो एलसीएम होगा। अब इन तीनों का एलसीएम यानी लीस्ट कॉमन मल्टीपल आपको लेके आना है, एक ऐसा नंबर लेके आना है जो इन तीनों की टेबल में आए और सबसे छोटा वो नंबर हो। वो होता है आपके सामने जब एलसीएम लेंगे सिक्सटी, तो यहाँ आपके सामने आ जाएगा सिक्सटी इनका एलसीएम। ये आ गया आपके सामने एलसीएम। क्लियर हुआ? अब एफिशिएंसी यहाँ आती है। अब एफिशिएंसी की बात करते हैं, एफिशिएंसी हम यहाँ रखेंगे तो ये साठ काम है आपके सामने भाई, ये साठ काम है, ये साठ काम है। ए जो है वो बारह दिन में कर रहा है इस काम को, साठ काम को बारह दिन में कर रहा है, तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, हर दिन कितना काम करता होगा, हर दिन वो पांच काम करता होगा। वहीं बी जो है पंद्रह दिन लगा रहा है इस साठ काम को करने में, हर दिन कितना करता होगा, चार करता होगा। वहीं सी जो है इस साठ काम को करने में बीस दिन लगा रहा है, तो हर दिन कितना करता होगा, तीन करता होगा। सर जस्ट सिंपल क्या है, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ई मल्टीप्लाई में T is equal to W. Clear? तो एफिशिएंसी मल्टीप्लाई में time is equal to work निकल कर आएगा। अब हर एक की एफिशिएंसी आपके सामने आ गई। उसने बोला कि भाई अगर, अगर हम इन सारों को एक साथ मिला दें, यानी कि A plus B plus C अगर हम कर दें, A plus B plus C अगर हम कर दें, तो बताइए ये साठ काम कितने दिन में हो पाएगा। तो A की एफिशिएंसी पाँच, B की एफिशिएंसी चार और C की एफिशिएंसी तीन, कितना होगा, पाँच चार नौ, नौ प्लस तीन बारह।
बारह एफिशिएंसी यानी कि बारह जो पावर है यानी बारह यूनिट जो है वो वर्क हर दिन हो रहा होगा। साठ यूनिट वर्क आपके सामने, तो सिक्सटी डिवाइड बाय ट्वेल्व इसको आप करेंगे तो आपके सामने फाइव डेज जो है आंसर निकल कर आएगा। तो अगर ये तीनों अगर काम लग जाएंगे एक साथ काम करने पे, यहाँ पर फाइव डेज ही लिखा हुआ था, मैंने इसको रफ कर दिया, तो फाइव डेज जो है आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर। अब आ जाते हैं फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर। अब फोर्थ क्वेश्चन देखिए, देखिए हर क्वेश्चन कुछ ना कुछ बदल रहा है, ये काफी बढ़िया क्वेश्चन है। अब यहाँ पे यहाँ बोला गया है A can do a work in two hours, B can do the three times of this work in eight hours और C eight hour. If they work together then how much time the work will be completed. देखिए यहाँ बोला गया है ए किसी काम को दो घंटे में करता है, वहीं बी उसी काम को मतलब जो ए कर रहा है उसका तीन गुना काम, यहाँ बोला ना तीन गुना काम, three times of this work, जो ए कर रहा है ना उसके तीन गुना काम को वो आठ घंटे में करते हैं। तो मतलब मान लीजिए भाई ए जो है एक काम कर रहा था वो दो घंटे लगा रहा था, वहीं बी जो है वो तीन काम करेगा आठ घंटे लगाएगा। हमें तो तीन नहीं करवाना ना, हमें तो एक करवाना है। भाई ये सारी चीज जो है यूनिट जो है हम एक में ले आते हैं। भाई एक काम अगर वो दो घंटे में कर रहा है ए, तो बी जो है उस तीन काम को वो आठ घंटे में कर रहा है, तो एक काम को कितने करेगा, ऑब्वियसली उसको डिवाइड कर दो आठ बटे तीन। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर हम लिख लेते हैं, यहाँ ए आ गया, यहाँ बी आ गया और यहाँ सी आ गया। वही जो हमारी जो ट्रिक रह रही है वैसा ही हम चलाएंगे इसको। क्लियर। अब यहाँ हम ऊपर लिख लेंगे डेज, ये डे डेज नहीं, देखिए अभी तक डेज आ रहे थे तो डेज लिख रहे थे, अब यहाँ पर आवर्स आ रहे हैं तो आवर्स लिख लो, या सिंपल एक काम करो टाइम लिख लो। यहाँ आपके सामने आ गया वर्कर, ये वर्कर हो गया, तो ए कितना कर रहा है, ए लगा रहा है आपके सामने भाई साहब दो घंटे, बी कितना लगा रहा है भाई उस काम को वो तीन गुना काम को वो आठ घंटे में कर रहा था, तो एक को का, एक को कितनी देर में करेगा आठ बटे तीन, और सी कितना ले रहा है, अब सी का बोला गया सिर्फ और सिर्फ आठ घंटे ले रहे हैं तो आठ। अब यहां पर आपके सामने यहां लिखना आपको वर्क, वर्क बोले तो क्या होता है एक तरीके से एलसीएम। क्लियर हुआ। अब ये आप, आपने ले लिया यहाँ पर, ओके। तो अब हम इनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको एफिशिएंसी निकालनी है किसकी, टू, एफिशिएंसी से पहले तो आपको एलसीएम निकालना होगा टू एट बाई थ्री और एट का। देखा जाए तो एलसीएम जो है वो ऊपर वाले का ही निकलेगा, तो ऊपर वाले का एलसीएम निकालना है तो टू एट एट। तो इनका हमने ऐसा कॉमन लीस्ट कॉमन मल्टीपल लेना है कि जो इन तीनों की टेबल में है, तो वो आठ ही बन के आएगा आपके सामने, तो वो आठ बन के आएगा, ये रहा आठ। तो एफिशिएंसी ए की कितनी निकलेगी, यहाँ पर एफिशिएंसी आनी है, यहाँ पे एफिशिएंसी आनी है, तो ए की एफिशिएंसी कितनी आएगी, यहाँ की ए की एफिशिएंसी, इस वर्क को डिवाइड कर देंगे हम दो से, तो यहाँ आपके सामने आ गया चार। इस एट को डिवाइड कर देंगे एट बाई थ्री से। देखिए एट को डिवाइड हम करेंगे एट बाई थ्री से तो क्या होगा, ये थ्री ऊपर चला जाएगा तो एट एट ऊपर थ्री चला जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थ्री यहाँ पर बच जाएगा, तो थ्री इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी। और इसकी एट एफिशिएंसी, एट डेज ले रहा है या एट आवर्स ले रहा है जो भी है, तो इसकी कितनी एफिशिएंसी आ जाएगी, वन एफिशिएंसी आ जाएगी। अब बोला गया है कि तीनों अगर काम करें, तीनों अगर काम करें तो इन तीनों को ऐड ही तो करना है, four plus three seven, seven plus one eight, eight efficiency से अगर वो काम करेंगे, एट वर्क है, तो बताइए वो कितनी देर में काम कर देंगे, तो एट बाय एट यानी कि इसको करेंगे हम डिवाइड तो वन आवर, यानी अगर तीनों ने मिलके काम किया तो एक घंटे में वो काम को ख़त्म कर देंगे। तो ये हो गया आपके सामने क्वेश्चन फोर्थ। उम्मीद करता हूँ कि चारों क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ आ गए होंगे। अब आते हैं हम फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन और भी अच्छा है, देखिए पहले वाले से और ज़्यादा अच्छा होता जा रहा है। ये अच्छी चीज़ है कि क्वेश्चन रिपीटेड आपको नहीं मिलेंगे, और जो रिपीटेड आपको मिलेंगे भी ना वो बहुत उम्दा लेवल के क्वेश्चन होंगे, ताकि आप लोगों का दिमाग खर्च हो वहाँ पे। अब यहाँ है देखिए, A can do any work in twenty days, B in five days, if C take as much time as A and B together. तो यहाँ पर इस लाइन को लेकर इस यहाँ तक मैं आपको मतलब बता देता हूँ। कहता है कि ए जो है किसी काम को करने में बीस दिन लगा रहा है और बी उसी काम को करने में पाँच दिन लगा रहा है। सी जो है टाइम उतना ले रहा है जितना अगर ए और बी दोनों मिलकर उस काम को कर रहे हैं उनकी एफिशिएंसी के बराबर अकेली सी की एफिशिएंसी है। बोले तो ए प्लस बी की जो एफिशिएंसी है वो अकेला सी लेके बैठा हुआ है। तो बोला गया अगर वो तीनों काम करने पे आए तो बताइए पूरा काम कितनी दिन में खत्म होगा। तो इसको ऐसे करते हैं, वही सेम हमारी जो ट्रिक अभी तक चल रही है। भाई देखिए ये ए है, ये बी है, यहाँ सी लिख लेते हैं, ठीक है, यहाँ ए ये बी ये सी हो गया। ये आपके सामने कौन हो गया, ये वर्कर हो गया आपके सामने, ये वर्कर हो गए। यहाँ पर आप क्या लिख रहे थे, यहाँ पर आप टाइम लिख रहे थे, यहाँ आप टाइम लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ इस टाइम के बाद आपने क्या लिखना था, इसके बाद आपने वर्क लिखना था। वर्क एक्चुअल में है क्या, मैंने क्या एलसीएम ही तो होता है वर्क आपके सामने। अब इसके बाद क्या लिख रहे थे आप, इसके बाद आप लिख रहे थे एफिशिएंसी, तो आप यहाँ पर एफिशिएंसी लिख लीजिए, एफिशिएंसी होगी। अब बात कर लेते हैं इनके डिटेल की, ओ मतलब कि जो डिटेल इनके बारे में दी गई है उनकी। तो देखिए ए जो है बीस दिन में कर रहा है, बी जो है पाँच दिन में कर रहा है, सी इसने कुछ नहीं बताया, इसने कुछ नहीं बताया सी के बारे में, तो जितना बताया है उसके हिसाब से हम चल लेते हैं। तो एक काम करिए, इन दोनों का बीस और पाँच का एलसीएम ले लीजिए, तो बीस और पाँच का जो एलसीएम आएगा वो बीस आएगा, बीस आएगा। तो ए की एफिशिएंसी कितनी निकलेगी आपके सामने, ए की एफिशिएंसी आपके सामने निकल कर आएगी एक।
एक। बी की एफिशिएंसी कितनी निकल कर आएगी, चार। अब देखिए, अब इसने बोला सी की जो एफिशिएंसी है वो उतनी है जितनी ए और बी दोनों की है, तो ए की वन है, बी की कितनी है, चार है, तो सी की कितनी बन जाएगी, इन दोनों का ऐड यानी पाँच, पाँच एफिशिएंसी है सी की, तो ये रहा पाँच। क्लियर हुआ। अब आपके सामने एफिशिएंसी आ गई। अब बोला गया कि तीनों अगर मिलके काम करें, तीनों अगर मिलके काम करें, यानी कि A plus B plus C, अगर ये तीनों मिलके काम करें तो बताइए ये जो बीस काम है वो कितने दिन में ख़त्म होगा, ये जो बीस काम है वो कितने दिन में ख़त्म होगा, ये पूछा गया। तो यहाँ पर आपको करना क्या है भैया, इनको ऐड कर दो, one plus four five, five plus five ten, तो दस की एफिशिएंसी है, काम आपके सामने बीस है, तो आप कर लीजिए भैया, बीस को डिवाइड कर दीजिए इस एफिशिएंसी से, तो आप यहाँ पे दस लेके आए, जीरो से जीरो कटा, यानी कि दो, यानी कि दो दिन में वो काम खत्म हो जाएगा। ये आपके सामने आंसर आ गया। ये हो गया आपके सामने फिफ्थ क्वेश्चन, क्लियर हुआ। चलिए अब सिक्स्थ क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को मैंने स्पेशल टाइप किया है क्योंकि मेरे पास टाइम, टाइम था, और जो ये देखिए ये पुरानी मेरे पास रखी थी, मतलब पुरानी जो, अ, Rakesh Yadav सर की क्लास नोट्स है, तो मैंने टाइप कर लिया, तो बहुत पुरानी वो ये जो पीपीटी है, अभी जो मैंने इसको अपडेट किया है इस क्वेश्चंस के साथ, जो नई पीपीटी, अ, जो नई क्लास नोट्स आए हैं उनके साथ अब मैंने ऐड कर दिया, तो सोचा एक साथ अब नई और पुरानी दोनों को चला लेते हैं। तो ये कुछ एक क्वेश्चन आपको ऐसे भी मिल जाएंगे, लेकिन ये क्वेश्चन क्लास नोट्स में है, ऐसा नहीं है कि मैंने अपनी तरफ से बनाया हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बोला गया है ए एंड बी दोनों में लिखा हुआ है, देखिए A and B can complete a work in ten and twelve days respectively. A and B start working together and after three days, ये क्वेश्चन अलग है, देखिए after three days A left the work, find how much days work will be completed. तो देखिए ए बी किसी काम को दस और बारह दिन में करते हैं क्रमशः, ए और बी दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं और तीन दिन बाद क्या है ए काम छोड़कर चला जाता है। तो ज्ञात करो कि काम कितने दिनों में खत्म हुआ। अपना देखो काम स्टार्टिंग का वही रहना है कि जो इन्फॉर्मेशन दी है वो हमें सबसे पहले राइट डाउन यहाँ पे करनी है। ये देखिए मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, कहीं आप भी ऊपर वर्कर लिख के बैठ जाओ, ये सिर्फ और सिर्फ समझाने के लिए ही होती है सारी चीज़ें, ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो जाएं, ठीक है। तो यहाँ देखिए ए जो है यहाँ पर आपके सामने मैंने जो चीज़ें लिख ली है वो ये तो हो गया आपके सामने वर्कर, ये हो गया आपके सामने वर्कर्स, यहाँ आपको टाइम लिखना है, यहाँ आपको वर्क लिखना है, यहाँ आपको एफिशिएंसी लिखनी है। अब देखिए ए जो है वो कितना टाइम ले रहा है वो हम देख लेते हैं। ए जो है वो दस दिन ले रहा है, बी कितना ले रहा है, बारह दिन ले रहा है। अब इनका एलसीएम यानी कि जो इनका वर्क कितना आएगा, दस और बारह का जो आपके सामने एलसीएम निकल कर आएगा वो सबसे पहले आपको साठ ही निकल कर आएगा, क्योंकि दोनों के टेबल में जो मिनिमम नंबर आता है, जो लीस्ट कॉमन फैक्टर निकल कर, मल्टीपल जो निकल कर आता है वो सिक्सटीन निकल के आता है। तो इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी, छः होगी, इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी, पाँच होगी, ठीक है। तो अब साठ काम है, एफिशिएंसी हमारे सामने है, डेज हमारे सामने। अब आते हैं क्वेश्चन में जो बोला गया, यहाँ से इस लाइन से कहाँ गया, हाँ इस लाइन से आते हैं। देखिए ए और बी जो है वो काम करना शुरू करते हैं, यानी कि ए और बी जो है वो काम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है, और वो तीन दिन तक काम करते हैं। तो ये दोनों जो है वो तीन दिन तक काम करते हैं, ये डेज होगी, थ्री थ्री डेज तक काम करते हैं। तो देखिए ए की और बी की एफिशिएंसी कितनी है, छः प्लस पाँच यानी कि ग्यारह एफिशिएंसी। ग्यारह की एफिशिएंसी से इन्होंने तीन दिन तक काम किया, यानी इन्होंने काम कितना कंप्लीट कर दिया, थर्टी थ्री। भाई देखिए छः की एफिशिएंसी से ए, पाँच की एफिशिएंसी से बी ने काम किया, दोनों ने एक साथ काम किया, कितने दिन तक काम किया, तीन दिन तक काम किया। तो तीन दिन तक काम कितना होगा, एफिशिएंसी मल्टीप्लाई में time is equal to work. ये वर्क में क्या आ गया आपके सामने, भाई तैंतीस काम कर दिया उन्होंने, थर्टी थ्री काम कर दिया। तो यहाँ आइए भाई, यहाँ देखिए ये टोटल काम था आपके सामने सिक्सटी, तो इस सिक्सटी में से थर्टी थ्री तो खत्म कर दिया गया, तो बचा कितना, सात और दो सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन आपके सामने काम बचा। अब ट्वेंटी सेवन काम बचा, अब क्या हुआ, ए गया, ए गया, सिर्फ और सिर्फ बचा बी, यानी कि ए अब छुट्टी पे चला गया, बी बच गया। अब बी जो है अभी सत्ताईस को हमको अकेला करेगा, तो वर्क है सत्ताईस, सत्ताईस बाई पाँच, तो यह आएगा फाइव टू बाई फाइव, यानी कि बी को इतने दिन और लग जाएंगे। पहले दिन कितने लग चुके थे, पहले भाई साहब तीन दिन और लग चुके थे, तो ये आ गया आपके सामने आठ दो बटे पाँच डेज, ये टोटल आपके सामने डेज आ जाएंगे। ये तीन दिन मैंने इस पाँच पाँच सही दो बटे पाँच में भी ऐड कर दिया, तो टोटल आपके सामने निकल के दिन आते हैं आठ सही दो बटे पाँच दिन। तो यानी कि इतने दिनों में ये काम खत्म होगा। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं आपके सामने। सिक्स्थ क्वेश्चन ये हो जाता है। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे, सेवन्थ क्वेश्चन। देखिए अब ये क्वेश्चन थोड़े बहुत वैसे ही चलेंगे क्योंकि ये थोड़े ऐसे क्वेश्चन हैं कि जिन पे दिमाग खर्च करना जरूरी होता है। देखिए वही क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी जो है किसी काम को दस दिन और पंद्रह दिन में करते हैं। A and B start working together and after two days A left the work, then the then calculate how many time या how many days work will be completed. भाई ए और बी ने काम करना शुरू किया, दो दिन बाद ए काम छोड़ के चला गया, तो बताओ कुल कितने दिनों में काम खत्म होगा। तो वही सेम चीज़ें जो प्रोसेस अभी तक हमने की है, यहाँ ए हो गया, यहाँ बी हो गया। अब मैं ऊपर वर्कर नहीं लिखूंगा क्योंकि मुझे भी जल्दी जल्दी चीज़ें करनी है। तो यहाँ ए ने दस दिन में, बी ने पंद्रह दिन में, इन दोनों की अगर क्या बात करूँ एलसीएम की या फिर कहें कि वर्क की, एलसीएम और वर्क इसमें एक साथ ही ले मान लेना कि ये इनकी एफिशिएंसी, एक मिनट में इसको रफ कर देता हूँ ये वाली चीज़, ओके। अब मैं यहाँ लिख लेता हूँ, इनका जो एलसीएम आया दस और पंद्रह का जो एलसीएम आया वो तीस आया, दस और पंद्रह का एलसीएम वो तीस आया। अब इसके बाद जो इसकी एफिशिएंसी निकल कर आएगी, किसकी, ए की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो कितनी होगी, तीन होगी। बी की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी कितनी होगी, दो होगी। अब ये बोला कि भैया ए और बी दोनों ने काम करना शुरू किया, दो दिन तक काम किया, दो दिन तक काम किया। तो ए की एफिशिएंसी कितनी है? तीन है। बी की एफिशिएंसी कितनी है? दो है। भाई दोनों ने काम किया, यानी पांच की एफिशिएंसी से काम किया। कितने दिन तक? दो दिन तक काम किया। कितना काम हो गया? दस काम हो गया। भाई काम कितना था? तीस काम था। तो तीस काम में से दस काम हो गया, माइनस कर दो, टोटल काम कितना बचा? बीस काम बचा। अब इस बीस काम को किसने किया? इस बीस काम को किया भाई साहब बी ने। तो देखिए बीस काम है, दो की एफिशिएंसी है, तो कितना दिन लग जाएगा? टेन डेज लग जाएंगे, टेन डेज लग जाएंगे। अब दस दिन तो बी ले लेगा ए के जाने के बाद, और ए के साथ उसने कितने दिन और काम किया था? दो दिन काम किया था, तो प्लस में टू, यानी कि बारह दिन, टोटल बारह दिन लग जाएंगे इस काम को ख़त्म होने के अंदर। तो उम्मीद है ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आई होगी। ये हो गया आपके सामने सेवन्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन भी लगभग लगभग वैसा ही है, कर लेते हैं इस चीज़ को भी। देखिए A and B can complete a work in ten days and fifteen days respectively. A and B start working together, but after some time A left the work and the whole work will complete in nine days. अब यहाँ पर यह है कि जो सेवन्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन थे उसमें यह बताया गया था कि ए कितने दिन बाद जा रहा है, इसमें यह नहीं बता रहे, इसमें इन्होंने दूसरी इंफॉर्मेशन दी, जिसमें इन्होंने कहा कि अब नौ दिन में काम खत्म हो रहा है। अब देखिए ये क्या खेल खेल गए। अब ये इन्होंने, जैसे हमने बारह दिन निकाला ना, इन्होंने ये सीधा बारह दिन ही बता दिया कि भैया बारह दिन में काम खत्म हुआ। अब इन्होंने बारह दिन की बात बोल दी। अब यहां पर हमें इस क्वेश्चन को करना है। देखिए कि क्या कि भैया जो पूरा जो काम है वो नौ दिन में खत्म हुआ, तो इसने पूछा कि बताओ एक कितने दिन बाद काम जो है वो छोड़ के चला गया था। Then calculate after how much time A left the work. भाई सिंपल सी बात है, ये ए लिखा, ये बी लिखा, काम वही रहेगा अपना। ऊपर मैं लिख लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि चल क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है, ओके। तो ये हमने हमारी टेबल बना ली, तो हम इनको वर्कर बना लेते हैं। ए और बी हमारे वर्कर्स हो गए, यहाँ टाइम आ जाएगा, यहाँ वर्क आ जाएगा, और यहाँ पर आपके सामने एफिशिएंसी आ जाएगी। और वर्क एक तरीके से क्या है, एलसीएम ही है। तो ए जो है वो कितना टाइम ले रहा है, ए जो है वो दस का दस टाइम ले रहा है, दस दिन ले रहा है। बी जो है वो पंद्रह दिन ले रहा है। इनकी एफिशिएंसी कितनी है, वो वर्क कितना आएगा, तीस आएगा। तीस आएगा तो ए की एफिशिएंसी निकल कर कितनी आएगी, ए की जो एफिशिएंसी निकल कर आएगी वो तीन निकल कर आएगी। बी की एफिशिएंसी कितनी निकल कर आएगी, दो निकल कर आएगी। अब देखिए ए और बी दोनों काम लगे, बट कुछ टाइम बाद, some time after some time A छोड़ के चला गया। ए छोड़ के जब चला गया तो टोटल नौ दिन तक जो है वो काम खत्म होता है, टोटल नौ दिन में काम खत्म होता है। अब इस इसको ऐसे समझ सकते हैं, इसको एक जो डिटेल से अगर मैं कराने की बात करूं तो मान लीजिए एक्स डेज तक जो है वो ए ने काम किया, लेट एक्स डेज तक ए ने काम किया, बाकी दिन तक बी ने काम किया, तो टोटल काम तीस खत्म हो गया। तो देखिए ये डेज हो गए, यानी कि ये टाइम हो गया। तो अगर ए ने एक्स डेज तक काम किया तो ए की एफिशिएंसी कितनी है, तीन, तो तीन गुना में एक्स यानी कि थ्री एक्स, थ्री एक्स काम इसने कर दिया। अब बी ने कितना काम किया भाई, नौ दिन, नौ दिन थे, नौ दिन में से एक्स माइनस कर लो, नौ दिन में से एक्स माइनस कर लो, अरे सॉरी यहाँ पे तो एक्स दिन तक दोनों ने काम किया ना, तो पाँच आएगा यहाँ पे, क्योंकि एक्स डेज तक तो दोनों ने एक साथ काम किया। तो यहाँ पर आपके सामने आ गया फाइव एक्स, ये आ गया आपके सामने फाइव एक्स। अब ये बाकी के दिन अकेला बी ने काम किया ना, बी ने काम किया, नौ में से एक्स माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर आप कर लीजिए, इसमें प्लस कर लीजिए, नौ माइनस का एक्स मल्टीप्लाई में बी की एफिशिएंसी कितनी है, दो, तो आप करेंगे फाइव एक्स प्लस में एटीन माइनस का two x is equal to काम कितना कंप्लीट हुआ, तीस खत्म हुआ, थ्री एक्स यहाँ पर आ गया, ये एटीन उसमें से माइनस हो जाएगा, तो एटीन माइनस हो जाएगा, यहाँ पर आएगा टू, यहाँ पर आएगा वन, ये थ्री यहाँ पर चला जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आएगी आपके सामने फोर। तो ये हो जाता है डिटेल से करने का, लेकिन हमें डिटेल से करना नहीं है, हमें तो थोड़ा तेज चलना है, तो थोड़ा तेज चलना है तो इसको थोड़ा सा हम रफ कर देते हैं, ठीक है। आप उम्मीद करता हूँ ये लिख भी लिया होगा, अगर नहीं लिखा तो कोई बात नहीं, हम एक दूसरा तरीका है वो करना है अपने को, वो ही तेज है, उसको हमें समझना है। डिटेल से तो इसलिए कराया ना, कभी कभी बच्चे को ये चीज़ भी समझ में आ जाती है और इससे समझने में आसानी हो जाती है, करना नहीं है ऐसे, ओके। तो देखिए नौ दिन तक देखिए काम करना है, नौ दिन तक इन दोनों में काम कौन कर रहा होगा, नौ के नौ दिन कितने, किन्होंने नौ दिन लगा रहा होगा, तो देखा जाए तो भाई साहब बी काम छोड़ के नहीं गया, तो बी जो है वो नौ दिन तक लगा रहा होगा, नौ दिन तक लगा रहा होगा, तो नौ गुना में दो यानी कि नौ दिन तक दो की एफिशिएंसी से बी ने अठारह काम कर दिया था, कर दिया था कि नहीं कर दिया था, बेशक कर दिया था। तो अठारह इसमें से हम माइनस कर देते हैं, तो ये आपके सामने बचा बारह दिन, वो बारह काम। ये बारह काम किया किसने, ये बारह काम अकेले इस ए के द्वारा करवाया गया। तो ये बारह काम कितने दिन में खत्म हुआ, बारह बटे तीन डिवाइड बाय, मतलब आंसर आ गया कितने, चार, यानी कि ए जो है वो चार दिन बाद जो है वो चला गया था। तो ऐसे भी निकाल सकते हैं, और बेस्ट तरीका हमारे सामने यही रहता है, आपको ऐसे रखना है भाई जितने दिन तक रहा, आप इससे समझ आइए ना, आपको कॉमन सेंस लगाना है कि भाई नौ दिन में वो काम कंप्लीट होता है, ए तो चला गया था कुछ टाइम बाद, भाई बी ही रह गया था ना, तो बी ने शुरू से लेकर आखिर तक काम किया, आपको उसका शुरू से लेकर आखिर तक के काम को निकाल लीजिए, भाई कितना उसने काम कर दिया, नौ दिन तक बी ने काम किया तो अट्ठारह काम कर दिया था उसने, अठारह काम कर दिया था, बाकी बचा कितना काम, बारह, बारह काम कौन करता, ए करता, ए की एफिशिएंसी कितनी, तीन, तो कितने दिन में खत्म करता है, चार दिन में, यानी वो चार दिन बाद चला गया था। बात ही आती है हमारे सामने। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा।
सेम क्वेश्चन हमारे सामने नाइन्थ है। नाइन्थ कह रहा है A and B can complete a work in 20 days and 30 days respectively. A and B start working together but after some time B left the work and whole work will complete in 16 days, then calculate after how much time B left the work. वही है, पहले ए से पूछ लिया कि भैया ए कितने दिन बाद चला गया था, अब बी की बारी आ गई कि बी कितने दिन बाद चला गया था। वही रहता है हमारे सामने, वही प्रोसेस है, वैसा ही हमें करना है, कुछ घबराने की ज़रूरत है नहीं इसके अंदर अपने को। ओके, तो आ जाओ करते हैं इसको। ये हमने टेबल बना ली, ऊपर लिख लेते हैं भाई ये आपके सामने क्या हो गए, वर्कर हो गए, ये वर्कर बना लिए हमने। यहाँ आपके सामने टाइम आएगा, यहाँ आपके सामने वर्क आएगा, यहाँ आपके सामने क्या आएगा, अ, क्या कहते हैं उसको, एफिशिएंसी आ जाएगी। अब देखिए ए कितने दिन में कर रहा है, 20 दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है, 30 दिन में। अब इन दोनों का हमें एलसीएम लेना है तो 60 आ गया। यहाँ पर एफिशिएंसी कितनी आ गई, 3 आ गई। यहाँ कितनी आ गई, 2 आ गई। अब देखिए ए की एफिशिएंसी 2 है, बी की ओ, 3 है, बी की एफिशिएंसी कितनी है, 2 है। भाई बी जो है कुछ टाइम बाद काम छोड़कर चला जाता है, 16 दिन में काम कंप्लीट होता है। तो ये 16 दिन तक इन दोनों में काम कौन लगा रहा, भाई ऑब्वियसली ए लगा रहा। तो इसको 16 से मल्टीप्लाई कर दो तो यानी कि 48, 48 वर्क जो है वो ए के द्वारा करवाया किया गया। 48 वर्क जो है वो ए के द्वारा किया गया, तो 48 इसमें से माइनस कर दो, यहाँ आएगा 12। 12 दिन बचे, वो 12 वर्क बचा। ये 12 काम जो है वो किसने किया होगा, भाई साहब बी ने किया होगा। तो 12 को डिवाइड कर देते हैं हम 2 से, 12 को हमने 2 से डिवाइड कर देना है तो आपके सामने आएगा 6, यानी 6 दिन बाद जो है वो बी जो है वो काम छोड़कर चला गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा आपके सामने 6। ये हो गया आपके सामने नाइन्थ क्वेश्चन। अब आते हैं हम एक तरीके से ये, अ, पुराने, अ, क्लास नोट्स के अंदर ही है, पूछा गया है A and B start working together but after some time A left the work and the whole work will complete in 9 days, find after how much. ये तो हमने कर लिया ना, हाँ ये कर लिया हमने, ये अभी थोड़ी देर हमने किया है, इस, इस क्वेश्चन को हम कर चुके हैं। ओके, अब आगे आ जाते हैं tenth question, A and B can complete a work in 20 days and 30 days respectively. A and B started working together but after some time B left the work and the rest of work will complete by A in next 10 days. Then calculate after how much time B left the work. ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। देखिए इसमें क्या बोला गया, ए और बी ने काम करना शुरू किया और ए जो है वो उस काम को 20 दिन में करता है और बी जो है उस काम को 30 दिन में करता है। जो चीजें लिखी गई हैं वो हम कर लेते हैं। ये ए हो गया, ये बी हो गया, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं, देखिए ये आपके सामने टाइम है, ओके, यहाँ हम लिख लेते हैं टाइम। ये आपके सामने टाइम हो गया, ये आपके सामने वर्कर हो गए। जो इन्फॉर्मेशन दी है वो लिख लेते हैं। ए जो है वो कितना टाइम लगाता है, ए जो है वो बीस दिन लगाता है, बी जो कितना टाइम लगाता है, बी जो है वो तीस दिन लगाता है। अब यहाँ आपके सामने लिखना आपको वर्क। वर्क क्या होता है, एक तरीके से एलसीएम होता है। तो इन दोनों का एलसीएम यहाँ रखना है, तो इन दोनों का एलसीएम क्या आएगा, सिक्सटी। ये हो गया आपके सामने सिक्सटी इनका एलसीएम। अब बात कर लेते हैं इनके एफिशिएंसी की। एफिशिएंसी यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। एफिशिएंसी अगर हम बात करें तो ए की जो एफिशिएंसी आपके सामने बनकर आएगी वो तीन बनकर आएगी, बी की एफिशिएंसी दो बनकर आएगी। अब इस क्वेश्चन पे आते हैं, इतना हमने कर लिया ना। अब क्वेश्चन पढ़िए, देखिए A and B started working together. A और बी ने काम करना शुरू किया, ए प्लस बी ने काम करना शुरू किया, यहां पर है, ओके। आफ्टर सम टाइम, यहां पर सम टाइम बोला है, कुछ टाइम बाद बी छोड़ के चला जाता है, भाई कुछ टाइम बाद बी छोड़ के चला जाता है तो ए ही रह जाता है। अब ये कहा गया है कि जो बचा हुआ काम ए और बी ने जितना काम कर दिया था, अब रिमेनिंग काम जो वो ए के द्वारा करवाया जाता है, उस सम टाइम के बाद दस दिन, दस दिन के बाद वो काम खत्म होता है। अब यहाँ ये नहीं बोला गया कुल दस दिन में काम खत्म हुआ है, नहीं नहीं। अब इसने ये बोल दिया, ये टर्म बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसने बोल दिया जब ये बी काम छोड़कर चला गया ना, उसके दस दिन बाद ए उस काम को, जो बचा हुए काम को दस दिन में खत्म कर लेता है। भाई यानी कि देखिए ये पूरा काम था, ठीक है, यहां तक तो ए प्लस बी ने काम किया, ए प्लस बी ने काम किया, अब यहां पर ब्रेक आ गया, बी छोड़ के चला गया। अब यहां से लेकर यहां तक ए ने काम किया और इस काम को दस दिन लग गए उसको। पहले क्या होता था भाई, नौ दिन में पूरा काम कंप्लीट हो जाता था, ऐसे था, या दस दिन में काम कंप्लीट हो जाता था, तो ए प्लस बी चला जाता था। तो मान लो यहाँ पर बी चला गया, बट उसने बोल दिया भाई नौ दिन में पूरा काम खत्म हो गया। इस नौ दिन तक तो भाई ऐसा था कि ए जो है वो शुरू से लेकर आखिर तक लगा रहा, लेकिन अब दिक्कत ये होगी कि बी तो चला गया, अब यहाँ से ए लगा है, यहाँ से लेकर ए इस काम को, ए को करने में दस दिन लगे। तो ये यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है, इसको समझना है अपने को। तो देखिए दस दिन तक ए ने काम किया, दस दिन तक ए ने काम किया, तो ए की एफिशिएंसी कितनी होगी, तीन। दस दिन तक काम किया इसने तो तीस इसने काम कर दिया था, तीस इसने काम कर दिया था, तो तीस इसमें से हम माइनस कर देते हैं, तो काम हमारे सामने जो बच के निकलता है वो तीस ही बचता है। अब देखिए ये जो टाइम पीरियड है हमें ये निकालना है, तो ए और बी यहाँ पर लगे हुए हैं, तो ए और बी यहाँ लगे हुए हैं, तो इन दोनों की एफिशिएंसी हमें लगानी है अब यहाँ पर भाई पाँच, पाँच का तीस यानी छः, यानी कि ये जो काम है वो छः दिन में, यानी छः दिन में हुआ था, यानी बी जो है वो छः दिन में छोड़ के चला गया था। टोटल काम होने में सोलह दिन लगे हैं, यानी कि सोलह दिन लगे हैं टोटल काम होने में, और बी जो है वो छः दिन बाद छोड़ के चला गया था। तो उम्मीद करता हूँ ये थोड़ा अलग क्वेश्चन था, आपको समझ में आ गया होगा। अब आते हैं जो बढ़िया क्वेश्चन है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ बहुत अच्छे क्वेश्चन है, उनको करते हैं। देखिए दो आदमी है, हिंदी में भी लिखा है, इंग्लिश में लिखा है, ये अच्छी बात है। Two man can build a wall in 15 and 20 hour respectively. वही जो डिटेल है सबसे पहले हम उसको उस पर फोकस करते हैं। ये ए है, ये बी है, वैसे ही ले लो, क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम ले लेते हैं इसको ऐसे, इसको ऐसे। अब देखिए ये हो गया आपके सामने वर्कर, ये हो गया आपके सामने वर्कर, यहाँ आ गया आपके सामने टाइम, यहाँ आ गया वर्क, यहाँ आ गई आपके सामने एफिशिएंसी। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, हम्म, ए जो है वो 15 घंटे लेता है, बी जो है 20 घंटे लेता है। अब इन दोनों का अगर एलसीएम, एलसीएम बात करूं तो भैया एलसीएम ही तो लिखा जाता है, वर्क क्या होता है एलसीएम ही तो। इन दोनों का अगर एलसीएम बात करूं तो 60 आया, 60 यूनिट वर्क है हमारे सामने, 60 यूनिट लिख लेते हैं, 60 यूनिट वर्क है हमारे सामने। अब मान लीजिए भाई 60 यूनिट वर्क है, 15 दिन लगा रहा है, 15 घंटे लगा रहा है ए, तो कितनी एफिशिएंसी होगी उसकी? 4 होगी। बी की कितनी एफिशिएंसी होगी? 3 हो गई। क्लियर हुआ, ये हमारे सामने आता है। अब इतना हमने कर लिया, अब इसके बाद पढ़ रहे हैं, but if they work together, अब दोनों को काम करना था, दे यूज 280 लेस ब्रिक्स, अगर वो दोनों काम करना शुरू करते हैं और 280 ईंट हर घंटे कम लगाते हैं per hour, and build a wall in 12 hour, और पूरी दीवार को 12 घंटे में खत्म कर देते हैं। Find the number of brick in the wall, तो बताइए कि दीवार में कुल कितनी ईंटें थी, इस चीज को समझना है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो भाई 60 काम था, ठीक है, 60 यूनिट वर्क है, 60 यूनिट वर्क है, ठीक है, 60 यूनिट वर्क है। उसने कहा इस 60 यूनिट वर्क को उन्होंने 280 ईंटें कम यूज करते हुए 12 घंटों में काम कर दिया। एक तरीके से इन्होंने आलस बरता कि भैया हम ना धीरे धीरे काम कर लेते हैं। भाई इन्होंने इतना धीरे धीरे किया कि हर घंटे वो दो सौ दो सौ अस्सी ईंट जो है वो कम लगने लग गई। तो इन्होंने इस 12 यूनिट वर्क को, अस्सी यूनिट वर्क, 60 यूनिट वर्क को 12 घंटों में ख़त्म किया। तो एक्चुअल में उनकी जो एफिशिएंसी निकल कर आई वो 5 एफिशिएंसी निकल कर आ गई, ठीक है। अगर आप यहाँ जोड़े ना इनकी एफिशिएंसी, देखिए इनकी एफिशिएंसी एक्चुअल जो एफिशिएंसी है वो अगर आप देखें तो 4 प्लस 3 यानी कि सेवन, सेवन यूनिट वर्क है इनका। वो अगर दो सौ अस्सी यूनिट, दो सौ अस्सी ईंट कम ना लगाते, पूरी लगन से काम करते तो 7 यूनिट काम कर रहे होते हर घंटे। अब कितना कर रहे हैं, 5 घंटे ही काम कर, 5 यूनिट वर्क कर, काम कर पा रहे हैं हर घंटे। तो ये 5, ये देखिए पहले 7 कर रहे थे, अब 5 कर पा रहे हैं। देखिए ध्यान से इस चीज को समझना है, पहले 7 कर पा रहे थे, अब 5 कर पा रहे हैं, 2 यूनिट का फर्क आ गया।
दो यूनिट का फर्क आ गया। दो यूनिट का फर्क कैसे आया? वो भैया 280 ईंट कम यूज करने से आ गया, यानी दो यूनिट जो है वो 280 ईंट के बराबर पड़ रही है। क्लियर? तो एक यूनिट कितने के बराबर पड़ेगी? 280 को डिवाइड कर दो भैया दो से, तो यह आपके सामने आ गया 140, ये आपके सामने आ गया 140 यूनिट। तो टोटल कितनी यूनिट काम करवाना है भैया? 60 यूनिट काम करवाना है। टोटल कितनी यूनिट काम करवाना है? 60 यूनिट काम करवाना है। तो एक यूनिट का मतलब होता है 140, यानी कि 140 को मल्टीप्लाई कर देंगे हम 60 से, तो 60 गुना 140 हमारे सामने आ जाता है 8400। अरे 8400 जो है वो ईंट है उस दीवार के अंदर। तो उम्मीद है ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आई होगी, क्योंकि इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन एक जैसे ही है। देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन भी वैसा ही है, वही सेम, वही सेम चीज़ है। अगर आप इस चीज़ को एक बार वीडियो पॉज करिए, खुद करिए इस क्वेश्चन को, तभी, तभी आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने खुद करने की कोशिश की होगी, मैं करवा देता हूँ। वही हमारा प्रोसेस है। देखिए ए, ये बी, ये हमने टेबल बनाई, ये हमने लिखा यहाँ पे, एक मिनट, ओके। तो ये देखिए ये हमारे सामने हो गए, कौन हो गए भैया, इनको हम वर्कर बना लेते हैं, ये वर्कर हो गए हमारे सामने। यहाँ टाइम आ जाता है हमारे सामने, यहाँ वर्क आ जाता है हमारे सामने। वर्क एक तरीके से क्या है, एलसीएम ही है। और अब इसके बाद यहाँ हमारे सामने आ जाती है एफिशिएंसी, यहाँ एफिशिएंसी आ जाती है। तो ए जो है वो कितना टाइम ले रहा है, ए जो है वो 9 घंटे ले रहा है, बी जो कितना ले रहा है, 10 घंटे ले रहा है। तो इनका एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम जो है इनका निकल कर आएगा आपके सामने 90। इनका एफिशिएंसी वर्क जो है यानी एलसीएम जो है वो 90 निकल कर आएगा। एफिशिएंसी कितनी आएगी, एफिशिएंसी आएगी भैया यहाँ पर आएगी 10, यहाँ पर आएगी 9। अब इन दोनों ने मिलकर काम किया, ए प्लस बी कहता है कि if they work together they use 10 less brick, 10 ईंट जो वो कम यूज कर रहे हैं per hour, and build a wall in 5 hour, और उस दीवार को वो 5 घंटे में कंप्लीट कर देते हैं। अब देखिए अगर वो 5 घंटे में दीवार को खत्म कर रहे हैं तो नब्बे के नब्बे यूनिट वर्क था, 90 यूनिट वर्क था, 5 घंटे में खत्म कर दी, तो कितना उन्होंने कर दिया भाई, 18 यूनिट उनकी एफिशिएंसी इकट्ठी निकल कर आ गई उनकी। एक्चुअल में उनकी कितनी थी, 10 इसकी थी और 9 इसकी थी, 19 थी, 19 यूनिट उनकी एफिशिएंसी थी एक्चुअल में। लेकिन 10 ईंट जो कम यूज करने के कारण भाई 10 लेस ब्रिक इन्होंने यूज की, जिसके कारण क्या हुआ, ये काम जो 5 घंटों में खत्म हुआ। तो ये जो एक यूनिट का आप फर्क देख रहे हो ना, 1 यूनिट का जो फर्क है वो इस दस ब्रिक के ऊपर जा रहा है या दस ईंटों के बराबर जा रहा है, तो एक यूनिट का फर्क हो गया दस। तो अब यहाँ पर पूछा है कि उस दीवार में कितनी ईंटें थी, तो एक यूनिट बराबर है दस के, तो नब्बे यूनिट किसके बराबर होगी, नब्बे गुना दस यानी कि नौ सौ। उस दीवार में कितनी ईंटें थी, नौ सौ ईंटें थी। तो उम्मीद है कि आप लोगों को इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आया होगा। तो यही जो चीज़ें हैं वो आपको दी गई हैं क्लास नोट्स के अंदर। तो बस आज के लिए इतना ही था। आज हमने कर लिए हैं क्वेश्चन वन से लेकर ट्वेल्व। अगले पार्ट के अंदर हम वही इतने या लगभग जितने हो पाएंगे हम कोशिश करेंगे कि चौबीस तक हम पहुंचाएं या चौबीस तक नहीं पहुंचाएं। मेन हमारा पर्पस रहेगा कि अच्छे से क्वेश्चन को समझा पाएँ, आपके सामने जो क्लास नोट्स है वो अच्छे से तैयार हो पाए ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो पाए। तो पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को। Thank you for watching this video.